नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन यारे इस घंटी पर क्लिक कीजिए मेरे लिए बड़ा नहीं है मुझे अपनी ताकत पर पूरा भरोसा है रसल ने कहा कि T20 फार्मेट का सोभाव ही यही है कि मुमेंटम कभी भी बदल सकता है और इसी वज़े से मैं कभी हार नहीं मानता हूं और हमेशा आत्म विश्वास से भरा रहता हूं हार से हताश हुए कप्तान विराट कोलकाता के खिलाफ बैंगलॉर की टीम को पांच विकेट से हार का सामना करना पड़ा दोसों से ज्यादा रन बनाने के बाद भी बैंगलॉर की टीम मैच जितने में नाकाम रही हार के बाद कप्तान विराट कोली काफी निराश नजर आए विराट ने कहा कि अंतिन चार ओर में अंद्रे रसल ने दमदार बल्ले बाजी करते हुए मैच का रुख पलट दिया विराट ने साथ ही कहा कि बारवा सीजन वाकई में टीम के लिए काफी निराशा जनक रहा है विराट ने रहना के रिकॉर्ड को किया ध्वस्त आईपियल में विराट कोली ने बल्ले बाजी में अपनी बाश्चाहत कायम कर ली है टूर्णामेंट में रन बनाने के मामले में पहले नमबर पर चल रहे चन्नाई के सुरेश रहना को उन्होंने पीछे छोड़ दिया है भारती कप्तान ने कोलकाता के खिलाख 49 गेंद पर 84 रन की पारी खेली इस पारी के साथ ही IPL में उनके नाम कुल 5,110 रन हो गए है इस तरह से वह सुरेश रहना के 5086 रन से आगे निकल गए है इतना ही नहीं विराट कोहली ने T20 क्रिकेट में अपने 8,000 रन भी पूरे कर लिये है डेवन ब्रावो दो सप्ताह के लिए IPL से बाहर चेन्नाई सुपर किंग्स के आल राउंडर डेवन ब्रावो मौन स्पेशियों में खिचाओ के कारां दो सप्ताह तक IPL नहीं खेल पाएंगे टीम के बल्ले बाजी कोच माइक हसी ने इसकी जनकारी दी हसीने साथ ही उमीद जताई की ब्रावो जल्द ही पूरी तरह से फिट होकर मैदान में वापसी करेंगे गौर्टलाभे की मुंबई के खिलाफ हुए मुकाबले के दौरान ब्रावो चोटिल हो गए थे ब्रावो का बाहर होना चन्नाई की टीम के लिए इसलिए भी जटका है क्योंकि उन्होंने अब तक टोर्टनामेंट में शांदार गेंबाजी करते हुए चार मैच में साथ विकट लिये हैं असगर को कप्तानी से हटाने पर नभी और राशिद हुए नाराज अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने एक चावकाने वाला फैसला लेते हुए इंग्लैंड में होने वाले विशुकप से ठीक पहले असगर अफगान को कप्तानी से हटा दिया है बोर्ड के इस फैसले पर टीम के दो सीनियर खिलाडी राशिद खान और मुहमद नभी ने नाराजगी जताई है राशिद खान ने ट्विट करते हुए कहा कि मैं बोर्ड के फैसले का सम्मान करता हूँ लेकिन विशुकप से पहले कप्तान बदलने से टीम का संतुलन बिगड़ेगा वहीं मुहमद नभी का कहना है कि टीम का सीनियर खिलाडी होने और अफगानिस्तान क्रिकेट का विकास का गवाह होने के नाते मुझे लगता है कि विशुकप से पहले कप्तान बदलना सही नहीं है अगर आप कोई वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना मत भूले आप अपने कमेंट नीचे कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं